नमस्कार दोस्तों, welcome to RAMESH ACADEMY। स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे gk online test. इसके अंतर्गत हम लोग डेली 50 क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। डेली क्या, यहाँ पे हम लोग लगातार अब हम लोग देखेंगे जितने भी ज्योग्राफी के क्वेश्चन हो सकते हैं, हिस्ट्री के क्वेश्चन हो सकते हैं, यानी कि आपका पॉलिटी के क्वेश्चन हो सकते हैं या स्टैटिक क्वेश्चन हो सकते हैं, सभी को हम लोग यहाँ पे एक एक करके अ, मतलब कि यहाँ पे देखेंगे। यह होगा ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होगा, जिसके चार या पांच ऑप्शन होंगे, उसमें से एक का आंसर सही होगा, उसे आपको देना होगा। तो आप अब तैयार हो जाइए यह टेस्ट देने के लिए। यदि आप लोग सही में पढ़ाई करते हैं तो 50 में से 100 नंबर आप ला के दिखाइए। और साथ-साथ में जो है यदि आपके जितने भी मार्क्स आ रहे हैं तो आप कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का हम लोग ये gk online test test और इसी तरह से आपको डेली बेसिस पे आपको दिया जाएगा। तो आइए शुरू करते हैं ऑनलाइन ये टेस्ट। तो सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने आ गया है, इसका आंसर आप बताइए, इसका आंसर क्या होगा। क्वेश्चन है आपका, क्वेश्चन आपका है, भारत नाम की उत्पत्ति का संबंध प्राचीन काल के किस प्रतापी राजा से है, यह आपको बताना है। भारत नाम की उत्पत्ति का संबंध प्राचीन काल के किस प्रतापी राजा से है, यह आपको बताना है। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए क्या होगा। पहला ऑप्शन है आपका महाराणा प्रताप, बी ऑप्शन है चंद्रगुप्त मौर्य, सी ऑप्शन है आपका भरत चक्रवर्ती और डी ऑप्शन है अशोका मौर्य। तो चारों ऑप्शन में से क्या सही होगा कमेंट बॉक्स में इसका बताइए। भारत नाम की उत्पत्ति का संबंध प्राचीन काल के किस प्रतापी राजा से है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर सी, यानी कि भरत चक्रवर्ती इसका सही आंसर हो जाएगा। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा शहर कौन सा है, यह आपको बताना है। ए ऑप्शन है मुंबई, बी ऑप्शन है कोलकाता, सी ऑप्शन है दिल्ली और डी ऑप्शन है मद्रास। चारों ऑप्शन में से आपको एक आंसर सही है, आपको बताना है। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए क्या होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा भारत का सबसे शहर जो है, सबसे बड़ा शहर जो है वह मुंबई है, यानी कि विकल्प नंबर ए सही हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ गया है। क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है, इसका आंसर आपको बताना है। भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? ए है उत्तर प्रदेश, बी है महाराष्ट्र, सी है राजस्थान और डी है मध्य प्रदेश। यह जो है क्षेत्रफल की दृष्टि से आपको बताना है कि भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है। उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान, मध्य प्रदेश। आप जो है इसका आंसर जो है कमेंट बॉक्स में बताइए यदि आप जानते हैं तो। तो इसका सही आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर सी, यानी कि राजस्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपके सामने आ गया है। क्वेश्चन है, भारत में कुल कितने राज्य अभी हैं? तो इसका आंसर आप बताइए कमेंट बॉक्स में क्या होगा।
ए विकल्प है अट्ठाईस, बी विकल्प है उनतीस, सी विकल्प है छत्तीस और डी विकल्प है पंद्रह। तो इसका सही आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर ए, यानी कि भारत में कुल अभी अट्ठाईस राज्य है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? आपको बताना है, कमेंट बॉक्स में बताइए इसका आंसर। ए ऑप्शन है गंडकी, बी ऑप्शन है कोसी, सी ऑप्शन है आपका ब्रह्मपुत्र और डी ऑप्शन है गंगा। तो कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए क्या होगा। भारत की सबसे लंबी नदी जो है वह गंगा है, विकल्प नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का सबसे चौड़ी नदी कौन सी है? कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए क्या होगा। ए ऑप्शन है ब्रह्मपुत्र, बी ऑप्शन है गोमती, सी ऑप्शन है गंगा और डी ऑप्शन है चंबल। चारों ऑप्शन में से कमेंट बॉक्स में आप आंसर बताइए क्या सही होगा। भारत की सबसे चौड़ी नदी का नाम क्या है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर ए, यानी कि ब्रह्मपुत्र। भारत की सबसे चौड़ी नदी जो है वह ब्रह्मपुत्र नाम से जानी जाती है। उसके बाद में अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे ऊंची मीनार कौन है कौन है? ए ऑप्शन है चार मीनार, बी ऑप्शन है कुतुब मीनार, सी ऑप्शन है झूलता मीनार और डी ऑप्शन है शहीद मीनार। तो चारों ऑप्शन में से एक ही सही है। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए क्या होगा कि भारत का सबसे ऊंची मीनार कौन सा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर बी, यानी कि कुतुब मीनार। भारत का सबसे ऊंची मीनार जो है वह कुतुब मीनार है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे लंबा बांध कौन सा है? कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए क्या होगा। ए ऑप्शन है भाखड़ा बांध, बी ऑप्शन है इंदिरा सागर बांध, सी ऑप्शन है हीराकुंड बांध और डी ऑप्शन है नागार्जुन सागर बांध। चारों ऑप्शन में से एक ऑप्शन सही है। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए क्या होगा। भारत का सबसे लंबा बांध कौन सा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर सी, यानी कि हीराकुंड बांध। हीराकुंड बांध जो है वह भारत का सबसे लंबा बांध है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे लंबी सुरंग कौन सी है? ए ऑप्शन है चेनानी नहसारी सुरंग, बी ऑप्शन है जवाहर सुरंग, सी ऑप्शन है मलीगुड़ा सुरंग, डी ऑप्शन है कामसेट सुरंग। चारों ऑप्शन में से एक सही है। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए क्या होगा। भारत का सबसे लंबी सुरंग कौन सा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर ए, यानी कि भारत का सबसे लंबी सुरंग जो है वह चेनानी नहसारी सुरंग है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपके सामने आ गया है। इस क्वेश्चन का आंसर बताइए क्या होगा। क्वेश्चन है, भारत का सबसे ऊंची मूर्ति कौन सी है? ए ऑप्शन है हरमिंदर साहिब, बी ऑप्शन है हाम्पी, सी ऑप्शन है स्टैचू ऑफ यूनिटी और डी ऑप्शन है गोमतेश्वर। आपको बताना है, कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए क्या होगा कि भारत का सबसे ऊंची मूर्ति कौन सी है। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए क्या होगा। भारत का सबसे ऊंची मूर्ति कौन सी है? इसका सही आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर सी, यानी कि statue of unity. Statue of unity जो है भारत का सबसे ऊंची मूर्ति है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में प्रथम महिला विश्वविद्यालय कब स्थापित किया गया? अब आपको बताना है, कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए कि भारत में प्रथम महिला विश्वविद्यालय जो है वह कब स्थापित किया गया। ए ऑप्शन है 1917 में, बी ऑप्शन है आपका 1915 में, सी ऑप्शन है 1916 में और डी ऑप्शन है 1925 में। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए क्या होगा, भारत में प्रथम महिला विश्वविद्यालय कब स्थापित किया गया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर सी, यानी कि भारत में प्रथम महिला विश्वविद्यालय जो है वह 1916 ईस्वी में स्थापित किया गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का प्रथम महिला विश्वविद्यालय का नाम क्या है? यह आपको बताना है, कमेंट बॉक्स में बताइए क्या होगा। भारत का प्रथम महिला विश्वविद्यालय कौन सा है, यह यह आपको बताना है। पहला ऑप्शन है, यानी कि ये ऑप्शन है श्री पद्मावती महिला विश्वविद्यालय, बी ऑप्शन है एस एन डी टी महिला विश्वविद्यालय, सी ऑप्शन है बनस्थली विद्यापीठ और डी ऑप्शन है एल एस आर महिला विद्यालय महिला विश्वविद्यालय। चारों ऑप्शन में से क्या सही होगा आपको बताना है, कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए कि भारत का प्रथम महिला विश्वविद्यालय कौन सा है। चारों ऑप्शन में से क्या सही होगा कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर बी, यानी कि एस एन डी टी महिला विश्वविद्यालय जो है वह भारत का प्रथम महिला विश्वविद्यालय है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का प्रथम महिला विश्वविद्यालय कहाँ पे स्थापित किया गया था? यह आपको बताना है, कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए कि भारत का पहला महिला विश्वविद्यालय जो है वह कहाँ पर स्थापित किया गया था। ए ऑप्शन है दिल्ली में, बी ऑप्शन है कलकत्ता में, सी ऑप्शन है मुंबई में और डी ऑप्शन है बेंगलुरु में। चारों ऑप्शन में से कौन सा सही होगा कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए कि भारत का प्रथम महिला विश्वविद्यालय कहाँ पे स्थापित किया गया था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर सी, यानी कि भारत का प्रथम महिला विश्वविद्यालय जो है वह मुंबई में स्थापित किया गया। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक प्राप्त करने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? यह आपको बताना है, कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए। एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक प्राप्त करने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? ए ऑप्शन है कमलजीत संधू, बी ऑप्शन है सुचेता कृपलानी, सी ऑप्शन है रजिया बेगम और डी ऑप्शन है बछेंद्री पाल। चारों ऑप्शन में से कौन सा सही होगा कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए कि एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक प्राप्त करने वाली पहली भारतीय महिला कौन है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर ए, यानी कि कमलजीत संधू। कमलजीत संधू जो है वह एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक प्राप्त करने वाली पहली भारतीय महिला है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? आपको बताना है, कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए क्या होगा कि माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी। ए ऑप्शन है कल्पना चावला, बी ऑप्शन है रजिया सुल्तान, सी ऑप्शन है बछेंद्री पाल, डी ऑप्शन है सुचेता कृपलानी। चारों ऑप्शन में से क्या सही होगा कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए कि माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए, चारों ऑप्शन में से क्या सही होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर सी, यानी कि बछेंद्री पाल। बछेंद्री पाल इसका सही आंसर होगा।
कमेंट बॉक्स में आप आंसर दीजिए और आप अपने दोस्तों के साथ भी इसे शेयर कीजिए ताकि सभी को पता चल सके कि यहाँ पे जीके और जीके और जितने भी करंट अफेयर्स से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं और जनरल अवेयरनेस सभी का जो है यहाँ पे डेली बाई डेली आपको यहाँ पे जीके के क्यूज कराए जाएंगे। क्यूज के माध्यम से सभी कुछ को कंप्लीट कराया जाएगा। उसके बाद में टॉपिक वाइज भी आपका जो है चैप्टर वाइज, टॉपिक वाइज और सब्जेक्ट वाइज यहाँ पे कोर्स भी चलाया जाएगा। अभी आप सभी दोस्तों के साथ इसे शेयर कर दीजिए और सबको बोलिए सब्सक्राइब करने के लिए। सब्सक्राइब करने के बाद में बेल आइकॉन को दबा दीजिए जिससे आपको नोटिफिकेशन वीडियो का हमेशा मिलता रहे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की प्रथम महिला आईपीएस कौन थी? आपको बताना है, कमेंट बॉक्स में बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। ए ऑप्शन है सरोजनी नायडू, बी ऑप्शन है किरण बेदी, सी ऑप्शन है बिमला देवी और डी ऑप्शन है मदर टेरेसा। आपको बताना है, कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए कि भारत की प्रथम महिला आईपीएस कौन सी है, यह आपको बताना है। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए क्या होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका किरण बेदी। किरण बेदी जो है भारत की प्रथम महिला आईपीएस थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की प्रथम महिला राज्यपाल कौन थी? यह आपको बताना है। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए क्या होगा। ए ऑप्शन है सरोजनी नायडू, बी ऑप्शन है सुस्मिता सेन, सी ऑप्शन है प्रतिभा पाटिल और डी ऑप्शन है ममता बनर्जी। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए क्या होगा। क्वेश्चन है, भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? चारों ऑप्शन में से क्या सही होगा यह आपको बताना है। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर ए यानी कि सरोजनी नायडू। सरोजनी नायडू भारत की पहली महिला राज्यपाल थी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वोच्च न्यायालय में प्रथम महिला न्यायाधीश कौन थी? यह आपको बताना है। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए क्या होगा। सर्वोच्च न्यायालय में प्रथम महिला न्यायाधीश कौन थी? ए ऑप्शन है उमा भारती, बी ऑप्शन है सुस्मिता सेन, सी ऑप्शन है एम फातिमा बीबी और डी ऑप्शन है कर्णम मल्लेश्वरी। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए, चारों ऑप्शन में से क्या सही होगा। सर्वोच्च न्यायालय में प्रथम महिला न्यायाधीश कौन थी? इसका सही आंसर हो जाएगा आपका विकल्प नंबर सी यानी कि एम फातिमा बीबी। इसका सही आंसर होगा एम फातिमा बीबी सर्वोच्च न्यायालय में प्रथम महिला न्यायाधीश थी। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए इसे। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? यह आपको बताना है। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए क्या होगा। स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? ए ऑप्शन है लॉर्ड कैनिंग, बी ऑप्शन है लॉर्ड माउंटबेटन, सी ऑप्शन है लॉर्ड डफरिन और डी ऑप्शन है लॉर्ड लीटन। चारों ऑप्शन में से क्या सही होगा? कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए कि स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन था।
तो इसका सही आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर बी, यानी कि लॉर्ड माउंटबेटन स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का प्रथम प्रधानमंत्री कौन बना था? आपका बताना, आपको बताना है। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए क्या होगा। ए ऑप्शन है जवाहरलाल नेहरू, बी ऑप्शन है लाल बहादुर शास्त्री, सी ऑप्शन है इंदिरा गांधी और डी ऑप्शन है मोरारजी देसाई। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताना है आपको कि भारत का प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे या कौन बने थे। तो इसका सही आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर ए, यानी कि जवाहरलाल नेहरू भारत के प्रथम प्रधानमंत्री बने थे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जवाहरलाल नेहरू भारत के प्रधानमंत्री कब बनाए गए थे? यह आपको बताना है। कमेंट बॉक्स में बताइए इसका आंसर क्या होगा। जवाहरलाल नेहरू भारत के प्रथम प्रधानमंत्री कब बने थे? ए ऑप्शन है 26 जनवरी 1950 को, बी ऑप्शन है 15 अगस्त 1947 को, सी ऑप्शन है 15 अगस्त 1948 को या डी ऑप्शन है अन्य। आपको बताना है। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए क्या होगा। जवाहरलाल नेहरू भारत के प्रधानमंत्री कब बने थे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर बी, यानी कि 15 अगस्त 1947 को जवाहरलाल नेहरू भारत के प्रथम प्रधानमंत्री बने थे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन बनी थी? यह बताना है आपको। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए। ए ऑप्शन है प्रतिभा पाटिल, बी ऑप्शन है एम फातिमा बीबी, सी ऑप्शन है इंदिरा गांधी और डी ऑप्शन है अन्य। आपको बताना है। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए कि भारत में प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन बनी थी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर सी, यानी कि इंदिरा गांधी भारत में प्रथम महिला प्रधानमंत्री बनी थी। अब उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का प्रथम राष्ट्रपति कौन है? यह आपको बताना है। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए क्या होगा। ए ऑप्शन है अब्दुल कलाम, बी ऑप्शन है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, सी ऑप्शन है doctor Sarvepalli Radhakrishnan, D option है बसप्पा दनप्पा जट्टी। चारों ऑप्शन में से कौन सा सही है? कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए। भारत का प्रथम राष्ट्रपति कौन है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर बी, यानी कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भारत के प्रथम राष्ट्रपति हैं। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो है बिहार के रहने वाले हैं। बिहार के सिवान डिस्ट्रिक्ट के जीरादेई नामक एक गांव, एक छोटा सा गांव है, वहां से ये वहाँ पे वहाँ के रहने वाले थे भारत के प्रथम राष्ट्रपति, जो कि काफ़ी विद्वान थे। उसके बाद में हम लोग देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय कौन था? यह आपको बताना है। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए क्या होगा। ए ऑप्शन है हरगोविंद खुराना, बी ऑप्शन है मदर टेरेसा, सी ऑप्शन है अमर्त्य सेन और डी ऑप्शन है रविंद्रनाथ टैगोर। चारों को नोबेल पुरस्कार से नवाजा गया है, लेकिन नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय कौन हैं यह आपको बताना है। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए कौन है नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय कौन है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर डी, यानी कि रविन्द्रनाथ टैगोर को नोबेल पुरस्कार से नवाजा गया था पहली बार भारत से। इन्हें साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार से पुरस्कार पुरस्कृत किया गया था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे, यह आपको बताना है। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन था, यह आपको बताना है। ए ऑप्शन है व्योमेश चंद्र बनर्जी, बी ऑप्शन है फिरोज शाह मेहता, सी ऑप्शन है बाल गंगाधर तिलक, डी ऑप्शन है लाला लाजपत राय। कमेंट बॉक्स में आप बताइए कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन था। चारों ऑप्शन में से एक सही है, कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए क्या होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा व्योमेश चंद्र बनर्जी, यानी कि विकल्प नंबर ए इसका सही हो जाएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे, तो व्योमेश चंद्र बनर्जी थे। इसकी स्थापना जो है अठारह सौ पचासी ईस्वी में की गई थी। एओ ह्यूम नामक एक अंग्रेज अधिकारी ने राष्ट्र, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की थी। तो अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, प्रथम अंतरिक्ष यात्री कौन थे, यह आपको बताना है। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए। ए ऑप्शन है राकेश शर्मा, बी ऑप्शन है कल्पना चावला, सी ऑप्शन है सुनीता विलियम्स और डी ऑप्शन है अन्य। चारों ऑप्शन में से क्या सही होगा कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए कि प्रथम भारतीय अंतरिक्ष यात्री कौन थे। तो इसका सही आंसर हो जाएगा राकेश शर्मा, यानी कि विकल्प नंबर ए। भारत प्रथम भारतीय अंतरिक्ष यात्री जो है वह राकेश शर्मा जी थे। आप अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर कर दीजिए। कम से कम एक बार में 25 से 50 स्टूडेंट भी यदि ऑनलाइन मतलब देखते हैं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए और चैनल को ग्रो करने के लिए सभी दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर एक व्यक्ति अगर दो या तीन स्टूडेंट को भी शेयर करते हैं, यदि तीस व्यक्ति करेंगे तो कम से कम हंड्रेड को एक साथ ऑनलाइन ला सकते हैं इस प्लेटफॉर्म पे। निश्चित रूप से आपको काफ़ी फायदा होगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाला प्रथम भारतीय महिला कौन थी, यह आपको बताना है। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए क्या होगा। ए ऑप्शन है तारा चेरियन, बी ऑप्शन है बिमला देवी, सी ऑप्शन है रीना कौशिक कौशल धर्म शक्तु और डी ऑप्शन है डॉक्टर अमृता पटेल। चारों ऑप्शन में से क्या सही होगा आपको बताना है। कमेंट बॉक्स में बताइए कि दक्षिण ध्रुव पर पहुंचने वाले प्रथम भारतीय महिला कौन है। ए ऑप्शन है तारा चेरियन, बी ऑप्शन है बिमला देवी, सी ऑप्शन है रीना कौशल धर्म शक्तु और डी ऑप्शन है डॉक्टर अमृता पटेल। चारों ऑप्शन में से एक सही है, आपको बताना है। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए कि दक्षिण ध्रुव पर पहुंचने वाले प्रथम भारतीय महिला कौन है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर सी, यानी कि रीना कौशल धर्म शक्तु जो है वह दक्षिण ध्रुव पर पहुंचने वाली प्रथम भारतीय महिला है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारत में निर्मित प्रथम भारतीय फिल्म मौनी सिनेमा कौन सी थी, यह आपको बताना है। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए क्या होगा। ए ऑप्शन है राजा हरिश्चंद्र, बी ऑप्शन है किशन कन्हैया, सी ऑप्शन है पुंडलिक, डी ऑप्शन है भीष्म प्रतिज्ञा। चारों ऑप्शन में से आपको बताना है कौन सा है यह सही आंसर। भारत में निर्मित प्रथम भारतीय फिल्म कौन सी है? मौनी सिनेमा, मतलब कि जिसमें आवाज़ नहीं था, यह आपको बताना है। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए क्या सही होगा। चारों ऑप्शन में से इसका सही आंसर हो जाएगा आपका राजा हरिश्चंद्र, यानी कि भारत में निर्मित प्रथम भारतीय फिल्म जो कि मौनी सिनेमा के रूप में दर्शाई गई थी वह था राजा हरिश्चंद्र। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में प्रथम भारतीय फिल्म मौनी सिनेमा राजा हरिश्चंद्र कब निर्मित हुआ था, यह आपको बताना है। यानी कि हरिश्चंद्र को कब फिल्माया गया था, कब निर्मा-, निर्माण हुआ था, कब बना था, यह आपको बताना है। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए क्या होगा। ए ऑप्शन है उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में, बी ऑप्शन है उन्नीस सौ अठारह ईस्वी में, और सी ऑप्शन है आपका उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में, और डी ऑप्शन है आपका उन्नीस सौ तेरह ईस्वी में। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए चारों ऑप्शन में से क्या सही होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर डी, यानी कि उन्नीस सौ तेरह ईस्वी में प्रथम भारतीय फिल्म मौनी सिनेमा राजा हरिश्चंद्र को निर्मित किया गया था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का अंग्रेजी नाम इंडिया की उत्पत्ति किस शब्द से हुई है, यह आपको बताना है। कमेंट बॉक्स में आंसर बताइए कि भारत का अंग्रेजी नाम इंडिया की उत्पत्ति किस शब्द से हुई है। ए है भरत चक्रवर्ती, बी ऑप्शन है हिंदुस्तान, सी ऑप्शन है सिंधु शब्द से, और डी ऑप्शन है अन्य। आपको बताना है, कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए क्या होगा। चारों ऑप्शन में से एक ही सही है, आपको बताना है। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए क्या होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर सी, यानी कि सिंधु शब्द से भारत का अंग्रेजी शब्द इंडिया की उत्पत्ति हुई है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत खंड भारत का क्या है? ए ऑप्शन है दूसरा नाम, बी ऑप्शन है राष्ट्र, सी ऑप्शन है आपका सभ्यता, और डी ऑप्शन है अन्य। आपको बताना है, कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए क्या होगा कि भारत खंड भारत का क्या है। तो भारत खंड भारत का एक दूसरा नाम है, भारत को ही भारत खंड भी हम लोग बोलते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कृषि भारतीय अर्थव्यवस्था की क्या है? आपको बताना है, कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए क्या है। ए है आर्थिक प्रगति, बी है ऋण, सी है आर्थिक सुधार, और डी है अन्य। आपको चारों ऑप्शन में से एक सही है बताना है, कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए क्या होगा। कृषि भारतीय अर्थव्यवस्था की क्या है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर बी, यानी कि कृषि भारतीय अर्थव्यवस्था की रीढ़ है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारत में सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? ए ऑप्शन है चंडीगढ़, बी ऑप्शन है मिजोरम, सी ऑप्शन है सिक्किम, डी ऑप्शन है गोवा।
आपको कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए क्या होगा कि भारत में सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर सी, यानी कि सिक्किम। भारत में सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य जो है वह सिक्किम है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम भारतीय रंगीन फिल्म कौन सी है? तो ए ऑप्शन है राजा हरिश्चंद्र, बी ऑप्शन है किशन कन्हैया, सी ऑप्शन है सीता विवाह और डी ऑप्शन है सती सुलोचना। चारों ऑप्शन में से एक सही है। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए क्या होगा। प्रथम भारतीय रंगीन फिल्म कौन सी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर बी, यानी कि किशन कन्हैया फिल्म जो है प्रथम भारतीय रंगीन फिल्म है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाइफ टाइम अचीवमेंट के ऑस्कर पुरस्कार विजेता कौन थे? यह आपको बताना है। लाइफ टाइम अचीवमेंट के ऑस्कर विजेता कौन है? ऑस्कर पुरस्कार विजेता कौन है? यह आपको बताना है। ए ऑप्शन है सत्यजीत राय, बी ऑप्शन है भानु अथैया, सी ऑप्शन है रविंद्रनाथ टैगोर और डी ऑप्शन है किरण बेदी। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए क्या होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका विकल्प नंबर ए, यानी कि Satyajit Ray. Life time achievement पुरस् अचीवमेंट के ऑस्कर पुरस्कार विजेता सत्यजीत राय हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के प्रथम वायसराय कौन थे? ए ऑप्शन है sir John Shore, D B option है लॉर्ड कैनिंग, सी ऑप्शन है लॉर्ड विलियम बेंटिंक और डी ऑप्शन है अर्ल कॉर्नवालिस। चारों ऑप्शन में से एक सही है। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए क्या होगा। इसका सही आंसर हो जाएगा आपका विकल्प नंबर बी, यानी कि लॉर्ड कैनिंग भारत के प्रथम वायसराय थे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ गया है। क्वेश्चन है कि भारत की केंद्र सरकार की प्रथम महिला मंत्री कौन है? ए ऑप्शन है श्रीमती सन्नो देवी, बी ऑप्शन है B S Rama Devi, C option है राजकुमारी अमृत कौर, डी ऑप्शन है प्रिया हम हिमोरा हिमोरानी। कमेंट बॉक्स में बताइए भारत की केंद्र सरकार की प्रथम महिला मंत्री कौन थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर सी, यानी कि राजकुमारी अमृत कौर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन है? ए ऑप्शन है इंदिरा गांधी, बी ऑप्शन है अमृता प्रीतम, सी ऑप्शन है आपका सरोजनी नायडू और डी ऑप्शन है श्रीमती सुचेता कृपलानी। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए कि भारत की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर डी, यानी कि श्रीमती सुचेता कृपलानी जो है भारत की प्रथम महिला मुख्यमंत्री है। उसके बाद में देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति कौन है? यह आपको बताना है। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए। ए ऑप्शन है श्रीमती प्रतिभा पाटिल, बी ऑप्शन है श्रीमती सुचेता कृपलानी, सी ऑप्शन है इंदिरा गांधी और डी ऑप्शन है अन्य। आपको कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताना है कौन सा सही होगा। भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति कौन है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर ए, यानी कि श्रीमती प्रतिभा पाटिल। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? ए ऑप्शन है जीवी मावलंकर, बी ऑप्शन है doctor Rajendra Prasad, C option है व्योमेश चंद्र बनर्जी और डी ऑप्शन है अन्य। आपको बताना है, कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए क्या होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा भारत के लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष विकल्प नंबर ए, यानी कि जीवी मावलंकर जी थे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शतरंज में प्रथम विश्व चैंपियन भारतीय कौन थे? ए ऑप्शन है व्लादिमीर क्रैमनिक, बी ऑप्शन है मीर सुल्तान खान ने, सी ऑप्शन है विश्वनाथन आनंद ने और डी ऑप्शन है दिव्येंदु बरुआ ने। आपको बताना है कि शतरंज में प्रथम विश्व चैंपियन भारतीय कौन बने थे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर सी, यानी कि विश्वनाथन आनंद जो है शतरंज में प्रथम विश्व चैंपियन बने थे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ गया है। क्वेश्चन है, भारत का प्रथम कागज रहित समाचार पत्र कौन सा है? ए ऑप्शन है हरिभूमि, बी ऑप्शन है the news today, C option है आपका प्रभात खबर और डी ऑप्शन है आपका अन्य। कमेंट बॉक्स में बताना है आपको कौन सा सही होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर बी, यानी कि द न्यूज टुडे भारत का प्रथम कागज रहित समाचार पत्र है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दोहरा शतक बनाने वाली प्रथम भारतीय महिला क्रिकेटर कौन है? यह आपको बताना है। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए क्या होगा। ए ऑप्शन है मिताली राज, बी ऑप्शन है अंजुम चोपड़ा, सी ऑप्शन है अमित अमिता शर्मा और डी ऑप्शन है पूनम यादव। चारों ऑप्शन में से क्या सही होगा यह आपको बताना है, कमेंट बॉक्स में बताइए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा मिताली राज दोहरा शतक बनाने वाली प्रथम भारतीय महिला क्रिकेटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि भारत का प्रथम कागज रहित समाचार पत्र द न्यूज टुडे कब शुरू हुआ था, यह आपको बताना है। ये ऑप्शन है तेईस जनवरी 2003 को, बी ऑप्शन है तेरह जनवरी 2001 को, सी ऑप्शन है तीन जनवरी 2001 को और डी ऑप्शन है नौ जनवरी 2002 को। कमेंट बॉक्स में आपको बताना है, बताइए भारत का प्रथम कागज रहित समाचार पत्र द न्यूज टुडे कब शुरू किया गया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर सी, यानी कि तीन जनवरी 2001 को शुरू किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में नियुक्त नियुक्त प्रथम भारतीय न्यायाधीश कौन थे, यह आपको बताना है। कमेंट बॉक्स में बताइए क्या होगा। ए ऑप्शन है doctor Nagendra Singh, B option है जीवी मावलंकर, आपका सी ऑप्शन है आपका जगदीश चंद्र बसु और डी ऑप्शन है आर के नारायण। तो इसका सही आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर ए, यानी कि डॉक्टर नागेंद्र सिंह जी को आपको अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में नियुक्त प्रथम भारतीय न्यायाधीश थे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय रिजर्व बैंक की उप गवर्नर बनी प्रथम भारतीय महिला कौन सी है, यह आपको बताना है। कमेंट बॉक्स में बताइए। ए ऑप्शन है प्रतिभा राय, बी ऑप्शन है के जे उदेसी, सी ऑप्शन है मधुर जाफरी और डी ऑप्शन है अन्य। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका के जे उदेसी, यानी कि विकल्प नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम महिला लोकसभा अध्यक्ष कौन थे, यह आपको बताना है। ए ऑप्शन है श्रीमती सुचेता कृपलानी, बी ऑप्शन है राजकुमारी अमृता कौर, सी ऑप्शन है मीरा कुमार और डी ऑप्शन है बिमला देवी। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए क्या होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर सी, यानी कि मीरा कुमार प्रथम महिला लोकसभा अध्यक्ष थी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारत का सबसे पहला गृह मंत्री कौन थे? ए ऑप्शन है विष्णु देवसाई, बी ऑप्शन है श्री बेनी प्रसाद वर्मा, सी ऑप्शन है सरदार वल्लभ भाई पटेल और डी ऑप्शन है अन्य। तो कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए क्या होगा। इसका सही आंसर हो जाएगा आपका विकल्प नंबर सी, यानी कि सरदार वल्लभ भाई पटेल इसका सही आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय विज्ञान में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय कौन है? तो ए ऑप्शन है C V Raman, B option है जे जे थॉमसन, सी ऑप्शन है कैलाश सत्यार्थी और डी ऑप्शन है मदर टेरेसा। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए क्या होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर ए, यानी कि C V Raman. Next question देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चिकित्सा में नोबेल पुरस्कार प्राप्त पाने वाले प्रथम भारतीय कौन है? ए ऑप्शन है सुब्रमण्यम चंद्रशेखर, बी ऑप्शन है Niels Ryberg Finsen, D C option है डॉक्टर हरगोविंद खुराना और डी ऑप्शन है अमर्त्य सेन। चारों ऑप्शन में से क्या सही होगा कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए क्या होगा। इसका सही आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर सी, यानी कि डॉक्टर हरगोविंद खुराना। तो इस तरह से हम लोगों ने आज 50 क्वेश्चन को देख लिया। आपके लिए ऑल द बेस्ट. सभी वीडियो देखने के लिए आप अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो को देखने के लिए thank you, thank you very much. आप अपने दोस्तों के साथ शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और इसी तरह से आने वाले टाइम में और भी वीडियो आपको दिया जाएगा और आप अपने दोस्तों के साथ भी बताइए और सबको यहाँ पे जुड़ने के लिए बोलिए। Thank you, thank you very much, thank you.